नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया वॉइस। मैं हूँ आपके साथ साक्षी केसरी। खबरों की शुरुआत करेंगे। आपको बता दें कि मुजफ्फरपुर में थाना से गायब रहने वाले सैंतीस पुलिसकर्मी निलंबित किए गए हैं। जानकारी के अनुसार पुलिस मुख्यालय से आए एटीएस के एडीजी ने देर रात जिले के शहरी इलाके से लेकर ग्रामीण इलाके तक थानों का औचक निरीक्षण किया, जिस दौरान कई थानों में ड्यूटी पर तैनात पुलिस पदाधिकारी, पुलिसकर्मी और होमगार्ड के जवानों का परेड कराया गया था। इस दौरान कई पुलिसकर्मी ड्यूटी से गायब पाए गए। अब मुजफ्फरपुर एसएसपी जयंत कांत ने ऐसे लापरवाह पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की है। एसएसपी जयंत कांत ने एक औचक निरीक्षण किया, जिसमें कुछ होमगार्ड के जवान, कुछ पुलिस के जवान और कुछ पुलिस ऑफिसर नदारद मिले अपनी ड्यूटी के दौरान। ये लोग उस दौरान ड्यूटी पर नहीं थे जब औचक निरीक्षण किया गया। लिहाजा उन सभी की सूची तैयार की गई है, सभी लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। जिन पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की गई है, आपको बता दें कि इतनी बड़ी लापरवाही सामने आने के बाद अब पुलिसकर्मी भी सख्ते में आ गए हैं और स्थानीय लोग भी कई तरह की बात कहने लगे हैं कि आखिर आमजन की सुरक्षा में तैनात पुलिस ही जब ड्यूटी छोड़कर फरार हो जाए तो फिर सुरक्षा किसके भरोसे रहेगी, क्योंकि पुलिस को आम जनता की सुरक्षा के लिए तैनात किया जाता है, लेकिन जब ड्यूटी पर ही तैनात नहीं होंगे पुलिसकर्मी तो ऐसे में आम जनता की सुरक्षा कैसे होगी? लोगों में इस तरीके की भी चर्चा हो रही है और अब लापरवाह पुलिसकर्मियों पर बड़ा एक्शन लेने की बात भी की जा रही है। ड्यूटी के दौरान जो पुलिसकर्मी नदारत थे उन पर कार्रवाई की जाएगी। पुलिस अधिकारी समेत सैंतीस पुलिसकर्मी ऐसे हैं जिन्हें निलंबित किया गया है। एटीएस के एडीजी ने औचक निरीक्षण किया और अलग-अलग थानों पर पहुँचे ये देखने के लिए कि आखिर ड्यूटी किस तरीके से निभा रहे हैं पुलिसकर्मी, क्या जनता को कोई परेशानी तो नहीं है पुलिस कर्मियों से। तो इसी दौरान ये पाया गया कि कई पुलिसकर्मी अपने ड्यूटी पर तैनात नहीं थे, नदारत थे थाने से।
एक औचक निरीक्षण किया गया था और इसमें वो इसमें कुछ होमगार्ड्स हैं, कुछ पुलिस के जवान हैं, कुछ पुलिस ऑफिसर्स हैं जो कि थाना छोड़ करके गए हुए थे, तो उनको अनुपस्थिति दर्ज करते हुए उनके ऊपर।
तो देखिए, मुजफ्फरपुर की ये खबर है जहाँ पर औचक निरीक्षण जब किया गया पुलिस अधीक्षक के द्वारा, तो देखा गया कि कई पुलिस कर्मी हो चाहे दूसरे कर्मचारी हो थाने में जो तैनात हैं, वो अपने ड्यूटी पर नहीं थे। लापरवाही जब देखी गई है तो अब एक्शन भी लिया गया।
चंदन चौधरी हमारे साथ जुड़ गए हमारे रिपोर्टर ज्यादा जानकारी के साथ। चंदन, आपसे जानना चाहेंगे कि ऐसे कितने थाने हैं जहां पर इस तरीके की लापरवाही पुलिसकर्मियों में देखी गई है, जिन्हें, जिन पर एक्शन लिया गया है, और आगे किस तरीके की एक्शन लेने की बात भी की जा रही है, ये भी जानना चाहेंगे आपसे।
जी, मैं आपको बता दूं, मुजफ्फरपुर में देर रात्रि एडीजे और एडीएस के द्वारा जो है छापेमारी की गई। छापेमारी करने के दौरान सभी थानों का निरीक्षण किया गया। निरीक्षण के दौरान लगभग कई ऐसे पुलिसकर्मी जो कार्य में लापरवाही बरते थे और ड्यूटी से गायब मिले थे, जिसके लेकर बड़ी कार्रवाई की गई है और सैंतीस पुलिसकर्मी को सस्पेंड कर दिया गया है, जिसमें ये एसटीएफ है, उसके बाद थानेदार भी है कुछ और पुलिस विभाग के कर्मी भी है।
जी।
जी,
चंदन, क्या इसके पहले भी इस तरीके की लापरवाही पुलिसकर्मियों की तरफ से देखी गई है क्या? अगर वहां के स्थानीय लोगों की बात करें तो उनका क्या कहना है पुलिसकर्मियों को देखते हुए, क्या पुलिस का रवैया इस तरीके से पहले भी ढीला ढाला देखा गया है इलाके में?
पुलिस का रवैया हमेशा ढीला ढाला रहता था और लगातार यहां से लोगों की शिकायत जा रही थी, जिसके लेकर यह आपको बता दें कि ये पहली बार ऐसी कार्रवाई हुई है जहां एडीजे के द्वारा जो है सैंतीस पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है और पुलिस के द्वारा जो है सभी थानों का निरीक्षण किया गया।
जी।
मुजफ्फरपुर में जितने भी थाने हैं उन सभी का निरीक्षण किया गया है और सभी थानों में से सबसे अधिक कांटी और कटरा में जो ये पुलिसकर्मियों को निलंबित कर दिया गया है। जी
जी चंदन, एडीजी की अगर बात करें तो आगे किस तरीके की और एक्शन की बात कर रहे हैं? क्या इस तरीके की जो औचक निरीक्षण उन्होंने किया, आगे भी इस तरीके की कार्रवाई उनकी चलती रहेगी? आगे वो क्या कह रहे हैं कि इन लापरवाह पुलिसकर्मियों पर क्या एक्शन लेंगे?
जी, औचक निरीक्षण से तो पुलिस महकमे में पूरी तरह से खलबली मच चुकी हुई है और बहुत सारे ऐसे कर्मी थे और पुलिस विभाग में थे जो इस तरह की लापरवाही बरत रहे थे और अपने ड्यूटी को सही ढंग से निर्वहन नहीं कर रहे थे और अब उन पुलिसकर्मियों पर पुलिस के टीम के द्वारा कब निरीक्षण कर दिया जाएगा, जिसके लेकर एक चर्चा का विषय बन चुका हुआ है। अब पुलिसकर्मी के बीच और पुलिस महकमे में पूरी तरह से खलबली मची हुई है और सभी अपने अपने ड्यूटी पर लगातार तैनात रह रहे हैं। जी।
जी चंदन, बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। कन्नौज के कोतवाली इलाके के तीरवा क्रॉसिंग पर स्थित बैटरी की दुकान में घुसकर दबंगों ने दुकानदार से जमकर मारपीट की, जिसका वीडियो भी अब वायरल हो रहा है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि किस तरीके से दबंग डंडों से दुकानदार को पीट रहा है और बेबस दुकानदार कुछ भी नहीं कर पा रहा है। वहीं वीडियो सामने आने के बाद तीनों दबंगों के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और मामले की कार्रवाई में जुट गई है। देखिए ये सीसीटीवी फुटेज जो हम आपको दिखा रहे हैं, किस तरीके से दुकानदार को पीट रहा है डंडे से और दुकानदार कहीं ना कहीं कुछ कर नहीं पा रहा है। हालाँकि सीसीटीवी में जब ये पूरा मामला कैद हुआ है तो अब इस दबंग पर एक्शन लेने की बात भी पुलिस की तरफ से की जा रही है, जाँच भी की जाएगी। क्योंकि सीसीटीवी फुटेज ये दर्शा रहा है कि किस तरीके से ये दबंग दुकान के अंदर घुसे और दुकानदारों को पीटना शुरू उन्होंने कर दिया। लेकिन गनीमत यह है कि यहाँ पर सीसीटीवी लगा हुआ था और अब इस फुटेज के आधार पर ही पुलिस आगे की जाँच करेगी और एक्शन लेगी इन दबंगों पर। तो कन्नौज की ये तस्वीर है जो हम आपको दिखा रहे हैं, जहाँ इस सीसीटीवी में मारपीट की ये पूरी घटना कैद हुई है और आप देख रहे हैं कि डंडे से ये दबंग दुकानदार को पीटते हुए नजर आ रहे हैं। हालाँकि दुकानदार भी बचाव में पलटवार उन्होंने भी किया, दुकानदारों ने भी, लेकिन जिस तरीके से डंडे से लगातार प्रहार कर रहे हैं ये दबंग, अब एक्शन लेने की बात पुलिस की तरफ से की जा रही है। जौनपुर में मंदिर परिसर में दिन दहाड़े गोली चलने से हड़कंप मच गया। पूरा मामला सिकरारा थाना इलाके के मसीदा गाँव का है, जहाँ कुछ शराबी मंदिर में जा रहे थे, जिसका ग्रामीणों ने विरोध किया तो दबंगों ने मंदिर परिसर के बाहर ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी, जिसमें एक वृद्ध समेत चार लोग घायल हो गए हैं। सभी घायलों को उपचार के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया है। वहीं इस घटना के बाद से मंदिर परिसर के बाहर भारी पुलिस बल तैनात किया गया है। मंदिर परिसर में दबंगों ने गोली भी चलाई। दिन दहाड़े गोली चलने से लोगों में हड़कंप मच गया है और ग्रामीणों ने शराबी दबंगों का विरोध किया, जिस विरोध के बाद दबंगों ने पलटवार करते हुए गोली चलाई।
पाँच छः लोग थे। भाई उनको समझाने लगे, भैया, यहाँ ऐसा मत करो, कम से कम नवरात्र तक तो आप लोग मत आइएगा। तो वो लोग बोले कि नहीं, हम आएँगे, तुम्हें जो करना है कर लो। ऐसे वैसे करने लगे मतलब खूब गंदी गंदी गालियाँ देने लगे। हम लोग बोले कि हम पुलिस में कंप्लेंट कर देंगे। तो बोल रहे हैं, पुलिस वाले को तो अपने पॉकेट में रखते हैं हम लोग। हम बोले, भैया ठीक है तो हम पुलिस कंप्लेंट करेंगे, तब आपको पता चलेगा। वो लोग उधर से मतलब वो लोग मुड़ के तब जाने लगे, हम लोग इधर घूमे। तब एकाएक वो लोग पीछे से फायर करने लगे और हमारे पहले हमारे सबसे पहले गोली हमें।
तो ज्यादा जानकारी के साथ हमारे रिपोर्टर विवेक जुड़ गए हैं। विवेक, जानना चाहेंगे कि आखिर ये जो दबंगों ने किया, इसके बाद आखिर किस तरीके की एक्शन की बात की जा रही है?
और बिल्कुल आपको बताऊँ, पूरा मामला जो है सिकरारा थाना क्षेत्र का है, जहाँ जो है एक मंदिर पर कुछ लोग शराब पी रहे थे, गाँव वालों ने मना किया, दबंगों ने जो है और जमकर फायर किया। जो है घटने में दो लोग को गोली लगी है, कुल मिलाकर चार लोग घायल हैं और सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। हालाँकि जो है पुलिस मौके पहुँची है और दबंगों के खिलाफ मामले की जो है जाँच कराकर जो है कार्रवाई करने की बात, लेकिन जिस तरह से ये जो वारदात हुआ, एक बात तो साफ जाहिर है, जौनपुर पुलिस का खौफ धीरे धीरे जो है दबंगों से दूर होता जा रहा है। जी
जी विवेक, क्या इस तरीके का मामला पहले भी देखा गया है क्या? क्या ये जो दबंग है इन्होंने पहले भी इस तरीके की हरकत की है?
और बिल्कुल जो गाँव वालों से हमने बात की, उन्होंने कहा पिछले कई दिनों से जो है मंदिरों पर जो शराब और नशा के सामान जो लोग सेवन कर रहे थे, बार बार गाँव वाले मना कर रहे थे, तो आए दिन तू तू की हर जो है घटना सामने आती थी, जो जिस तरह से ग्रामीणों ने स्थानीय पुलिस को भी सूचना दिया था, लेकिन जिस तरह से जो है आज बड़ा वारदात, कहीं ना कहीं पुलिस पर भी जो है सवाल इंसान खड़ा होता है।
जी।
जी।
लेकिन विवेक, जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि पुलिस कहीं ना कहीं इन दबंगों के सामने लाचार नजर आ रही है, तो क्या इन दबंगों के ऊपर किसी का संरक्षण है जिसकी वजह से पुलिस दब रही है या डर रही है? क्योंकि पुलिस जो कि सुरक्षा के लिए, आम जनता की सुरक्षा के लिए तैनात है, अगर वही इन दबंगों से डरने लगेगी तो लोगों की सुरक्षा कैसे होगी आखिर?
और जाहिर सी बात है, जो घटना के बाद जो है जिले के आला अधिकारी, पुलिस के आला अधिकारी मौके पहुँचे, उन्होंने कहा दबंगों के खिलाफ जो है जो कड़ी से कड़ी कार्रवाई की, लेकिन जिस तरह से जो पहले घटना थी, आखिर दबंग जो है किसका था, ये भी जाँच का विषय, जाँच आने के बाद जो है तस्वीर सामने आएगी। फिलहाल हालाँकि जो है पुलिस जो है कार्रवाई की बात करेगी।
जी विवेक, क्या इन दबंगों को आ, क्या इनका पूरा एक कोई गिरोह है जो लगातार इस तरीके के सक्रिय होकर के इस तरीके के वारदात को अंजाम दे रहा है?
और बिल्कुल जो है वहाँ गाँव वालों बताते हैं कि हम मनबट किस्म के हैं, आए दिन जो है लोगों से मारपीट करते थे, जिस तरह से जो भी, हालाँकि पुलिस जो है उनकी क्राइम हिस्ट्री भी खंगाल रही है और क्राइम हिस्ट्री खंगालने का जो तस्वीर सामने, जो मामला सामने आया था, पुलिस जो है मीडिया को अवगत कराएगी। जी।
जी विवेक, बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। आगे बढ़ते हुए अयोध्या से बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। आपको बता दें कि फ्लाईओवर पर प्राइवेट बस पलट गई है। भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हुई है। ये बड़ी खबर अयोध्या से। हादसे में तीस से ज्यादा यात्री घायल हुए हैं, तो वहीं तीन लोगों की मौत हुई है इस भीषण सड़क हादसे में। सीएम योगी आदित्यनाथ ने हादसे पर दुख जताया है। राज्य सरकार ने मुआवजे का ऐलान भी कर दिया है। मृतकों के परिवार को दो दो लाख रुपए दिए जाएँगे। आपको ये भी बता दें कि बस में लगभग 50 यात्री सवार थे। लखनऊ गोरखपुर हाईवे के पास की ये घटना है जहाँ पर ये बस पलट गई और इस भीषण सड़क हादसे में हादसे को लेकर के सीएम योगी आदित्यनाथ ने दुख भी जताया, तो मुआवजे की घोषणा भी की गई है। मृतकों के परिवार के लोगों को दो दो लाख रुपए मुआवजे के तौर पर दिया जाएगा, लेकिन जो क्षति हुई है वो अपने आप में बड़ी है। तीस से ज्यादा लोग घायल हुए हैं इस हादसे में, तो वहीं तीन लोगों ने मौके पर ही अपनी जान गंवा दी इस हादसे में। इस भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की मौत हुई है। प्राइवेट बस थी जो कि फ्लाईओवर पर अचानक पलट गई। हालाँकि अभी किसकी गलती रही है ये अभी जाँच का विषय है। क्या चालक से किसी तरीके की लापरवाही हुई आ, हुई है जिसकी वजह से ये बस पलट गई, या कोई और वजह है? क्या बस में कोई खराबी हो गई थी? फिलहाल जाँच पुलिस कर रही है कि आखिर ये बस पलट कैसे गई। तीस यात्री तीस यात्रियों से भी ज्यादा संख्या में यात्री घायल हुए हैं, तो वहीं तीन लोगों की मौत हुई है इस दर्दनाक सड़क हादसे में।
नंबर की बस थी, ये दिल्ली से बासी जा रही थी सिद्धार्थनगर के लिए। इसमें ज़्यादातर पैसेंजर जो बस्ती और सिद्धार्थनगर के थे और जैसा कि आपको एसएसपी साहब ने बताया कि तीन डेथ हुए हैं और ग्यारह घायल थे, उसमें एक घायल को रेफर किया गया है केजीएमसी और दस का यहाँ इलाज चल रहा है जिला अस्पताल में और ये लोग ठीक होने की स्थिति में है लगभग। और यहाँ पे एएलएस वगैरह भी सब लगा हुआ था और सब व्यवस्था ठीक है यहाँ पे और सभी डॉक्टर्स की टीम लगी हुई है यहाँ पे।
दिल्ली से बांसी एक बस जा रही थी जो राजस्थान नंबर की है और थाना कैंट क्षेत्र में मुमताज नगर के पास जो फ्लाईओवर है, वहाँ चढ़ते समय इस वाहन की दुर्घटना हुई। जो अभी तक प्रत्यक्षदर्शियों और जो पैसेंजर है उनसे बातचीत में जो पता चला है, उसमें ये पता चला है कि जब वो बस फ्लाईओवर के ऊपर चढ़ा रही थी, उस समय किसी वाहन को ओवरटेक करने के चक्कर में फ्लाईओवर की साइड रेलिंग से वो टकराई और उसके बाद वो बस पलट गई।
ब्रिजेश कुमार हमारे साथ जुड़ गए, हमारे रिपोर्टर, ज्यादा जानकारी के साथ। ब्रिजेश, अगर फिलहाल इस खबर पर अपडेट आपसे चाहेंगे, क्या स्थिति है अभी, जो घायल हुए हैं उनकी क्या स्थिति है, डॉक्टर क्या कह रहे हैं?
कि यह बस्ती और इलाहाबाद दिल्ली जा रही थी बस को, जिसको लेकर यह मुमताज नगर के पास बाईपास के पास ओवरटेक के होने में जिसको लेकर ओवरटेक हुआ, जिससे यह हादसा हुआ था ओवरब्रिज के पास। जगह फैजाबाद का मुमताज नगर जगह पे है, जो दोनों बसें अपने सामने जो जा रहे थे ओवरटेक वहाँ ओवर ब्रिज था, उधर से निकालने के चक्कर में यह हुआ है।
जी। जी ब्रिजेश, तो यानी चालक की कहीं ना कहीं इसमें गलती दिखाई दे रही है।
नहीं, जिस तरीके से बता दें कि उसमें जो परिचालक थे उनका भी उसमें गाड़ी चलाने के लिए दोषी हैं, जिसको लेकर
जी ब्रिजेश, अभी जो घायल यात्री हैं, बताया जा रहा है तीस से भी ज्यादा यात्री घायल हुए हैं, उनके रेस्क्यू के लिए क्या कुछ किया गया? क्या अस्पताल उन्हें पहुँचा दिया गया है, इलाज उनका चल रहा है?
अभी जिसमें से पंद्रह लोग घायल हुए थे और तीन लोगों की अभी तक मृत्यु है। जो फैजाबाद के जिला अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है और मुख्यमंत्री के आदेशानुसार यह संज्ञान भी लिया गया, जिसको मृतक परिजनों को दो दो लाख रुपए की आर्थिक सहायता भी प्रदान की गई है। और इस मामले को लेकर मुख्यमंत्री।
जी ब्रिजेश, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए। चलिए खबरों में आगे बढ़ते हैं। गोरखपुर के गोरखनाथ मंदिर के बाहर पुलिस पर करने वाले आ, हमला करने वाले अहमद मुर्तजा अब्बासी के तार आतंकवाद से जुड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस मामले में यूपी एटीएस और यूपी एसटीएफ की टीम जाँच कर रही है, साथ ही आरोपी से पूछताछ भी की जा रही है। चलिए ग्राफिक्स के जरिए आपको बताते हैं कि क्या कुछ अहम जानकारी मिली है जाँच टीम को। तो ये एटीएस और एसटीएफ की टीम को कई सनसनीखेज खुलासे उनके सामने हुए हैं। अहमद मुर्तजा ने रात भर एटीएस एटीएस ने उससे पूछताछ की। गोरखनाथ मंदिर में तैनात पीएसी जवानों पर हमले का आरोपी है मुर्तजा। और ये भी आपको बता दें कि आतंकी कनेक्शन पर पूछे गए कई सवाल मुर्तजा से, जिस पर कहीं ना कहीं शंका है कि शायद आतंकी संगठन से जुड़ा हुआ है ये आरोपी मुर्तजा। कट्टरपंथी बनने की ऑनलाइन ट्रेनिंग भी दे रहा था। हाल के दिनों में मुर्तजा नेपाल, कोयम्बटूर और लुम्बिनी गया था और ये जो कनेक्शन है धीरे-धीरे टेरर कनेक्शन सामने आ रहा है। आरोपी के पास से कई बैंकों के एटीएम कार्ड भी मिले हैं एटीएस की टीम को। मुर्तजा के पास से उर्दू में लिखा साहित्य भी बरामद हुआ है। तो धीरे-धीरे ये कनेक्शन एक के बाद एक एटीएस टीम जोड़ रही है और जानने की कोशिश की जा रही है कि आखिर मुर्तजा के गिरोह में और कौन-कौन है। सात दिनों के रिमांड पर भी है मुर्तजा और सूत्रों के मुताबिक मुर्तजा बार-बार बयान अपना बदल रहा है। जब भी, भी उससे सवाल पूछा जा रहा है, टीम उससे सवाल पूछ रही है तो हर बार उसके जवाब अलग-अलग मिल रहे हैं। हमले के कुछ दिन पहले कुछ लोगों ने मंदिर में भी उसे देखा था और कहीं ना कहीं ये पूरी एक साजिश नजर आ रही है। एटीएस पूछताछ कर रही है लेकिन आ, कि कौन है इसके पीछे, लेकिन आरोपी मुर्तजा हर बार अपने जवाब को बदल रहा है। लेकिन अभी भी पूछताछ जारी है, सात दिन के रिमांड पर है आरोपी मुर्तजा और केमिकल विस्फोटक भी बनाना जानता है मुर्तजा, ये भी सवाल उससे पूछा गया। तो अब इस पर भी अभी उसने जवाब तो नहीं दिया क्योंकि केमिकल इंजीनियर था वो और उसने नौकरी छोड़ दी और अब किसी तरीके की गलत गतिविधियों में पाया जा रहा है, संलिप्त है और आतंकी टेरर का कनेक्शन कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ नजर आ रहा है एटीएस टीम को और टीम इसीलिए लगातार पूछताछ कर रही है। और अब आगे अगली खबर की बात कर लेते हैं। आपको बता दें कि लखनऊ नगर निगम के बाहर कर्मचारियों का प्रदर्शन जारी है। नगर निगम मुख्यालय का ताला बंद करके विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। सफाई कर्मचारियों ने नगर निगम मुख्यालय पर ताला लगा दिया है। काम करने की टाइमिंग को लेकर के प्रदर्शन कर रहे हैं कर्मचारी। हाथ में झाड़ू लेकर पहुँचे हुए हैं नगर निगम मुख्यालय और कह रहे हैं कि जो उनके उनका ड्यूटी का जो समय है उससे कहीं ना कहीं वो संतुष्ट नहीं है और उसी को लेकर के मांग कर रहे हैं कि उनकी जो काम करने की करने का जो समय है, जो उनकी ड्यूटी का घंटा है उसको लेकर के नाराज नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि उनके जो काम करने की टाइमिंग है उस पर बदलाव किया जाए और इसी वजह से नगर निगम के बाहर, मुख्यालय के बाहर कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं। ये सफाई कर्मचारी मांग कर रहे हैं कि उनके जो काम करने की टाइम है उसमें बदलाव किया जाए। संतुष्ट नजर नहीं आ रहे हैं सफाई कर्मचारी।
तो लखनऊ से ये खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ नगर निगम के सफाई कर्मचारियों ने हल्ला बोल दिया है और काम करने की टाइमिंग को लेकर के उन्हें दिक्कत हो रही है, जिसकी वजह से उनका कहना है कि उनके समय में बदलाव किया जाए। हालाँकि और भी उनकी मांगे हैं जिनको पूरी करने की मांग सफाई कर्मचारी कर रहे हैं। कश्मीर में बिहारी कामगारों पर हुई गोलीबारी पर बिहार के सीएम ने दुख जताया है। सीएम नीतीश कुमार ने कहा कि हमने अपने अधिकारियों को निर्देश दिया है, जो घायल हैं उनकी देखभाल की जा रही है। वहीं रात में जो दूसरी घटना घटी है जिसमें एक की हत्या हुई है, उनकी बॉडी को लाने की व्यवस्था भी की जा रही है। तो कश्मीर में बिहारी कामगारों पर गोलीबारी हुई थी, जिस घटना को लेकर के दुख तो जताया ही है बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार में ने, साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि हर तरीके की जो सुविधा हो सके, जो जो भी व्यवस्थाएँ हैं वो दी जाएँगी सरकार की ओर से। अधिकारियों को इसके लिए निर्देश भी दिया गया है, घायलों की देखभाल की जाएगी। तो साथ में इस गोलीबारी में जो लोग, जिन लोगों ने अपनी जान गंवा दी है उनके शवों को भी प्रदेश में लाया जाएगा और इसके लिए अधिकारियों को निर्देश दिया गया है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा।
पहले तो कल हुई थी, दो घायल है, उसके लिए सब देखभाल किया जा रहा है, लेकिन रात में एक और घटना हुई है जिसमें बिहार के एक व्यक्ति की हत्या हो गई है, तो पूरी जानकारी ली गई है। वहाँ से यहाँ उनके डेड बॉडी को लाने के लिए भी सारी बात हमारी हुई है और वो किया जा रहा है। उसको जो भी हम लोग जो भी सहायता दे सकेंगे परिवार को करेंगे, लेकिन बहुत दुख की बात है इस तरह की बात, लोग वहाँ काम करते हैं और इस तरह की घटना।
अब गोंडा से आ रही बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। आपको बता दें कि नाबालिग से गैंगरेप का मामला सामने आया है। जी हाँ, गैंगरेप का चौथा आरोपी भी पुलिस मुठभेड़ में गिरफ्तार कर लिया गया है। पच्चीस हजार का इनामी महफूज अली गिरफ्तार कर लिया गया है पुलिस के द्वारा। एक बड़ी सफलता पुलिस के हाथ में लगी। हालाँकि इस मुठभेड़ में आरोपी के पैर में गोली लगी और उसके बाद उसे गिरफ्तार किया गया है। पच्चीस हजार का इनाम घोषित था महफूज अली पर, जिसे गिरफ्तार किया है पुलिस ने। और काफी समय से इस मामले पे फरार चल रहा था, जब अब पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया है तो पुलिस को एक कामयाबी मिली है। दो अन्य आरोपियों को पहले ही मुठभेड़ में अरेस्ट पुलिस कर चुकी है और अब एक अन्य आरोपी को भी गिरफ्तार किया गया है। एक आरोपी ने गले में तख्ती लटकाकर सरेंडर खुद से किया था, तो वहीं आ, अब एक और आरोपी को गिरफ्तार किया गया है पुलिस के द्वारा। एसपी संतोष मिश्रा के नेतृत्व में टीम गठित करके ये कार्रवाई की गई थी और गैंगरेप का ये मामला था जिसमें आरोपियों की तलाश की जा रही थी। एक आरोपी पच्चीस हजार का इनामी था जिसे मुठभेड़ के दौरान पैर में गोली लगी और उसे गिरफ्त में लिया गया पुलिस के द्वारा। तो एक सफलता मिली है पुलिस को, क्योंकि लंबे समय से ये आरोपी फरार चल रहे थे। बुलंदशहर के नुमाइश मैदान में कृषि, औद्योगिक और सांस्कृतिक प्रदर्शन में सिंगर कैलाश खेर नाइट का आयोजन किया गया। कैलाश खेर ने अपने विश्व प्रसिद्ध गीत सुनाकर प्रदर्शनी में मौजूद लोगों को थिरकने पर मजबूर कर दिया। कार्यक्रम में मौजूद वीवीआईपी मेहमानों ने भी कैलाश खेर के साथ मंच पर डांस किया। कैलाश खेर की आवाज को सुनने के लिए हजारों की संख्या में लोग आए थे। वहीं सुरक्षा को लेकर के भी कड़े इंतजाम किए गए थे। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहिए इंडिया वॉइस। नमस्कार।